Haryana की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें STV Haryana news.
नमस्कार, स्वागत है आपका किस्मत कनेक्शन में। मैं हूं नंदिनी मिश्रा आपके साथ और एक बार फिर से लेकर आए हैं आपका अपना शो जिसमें बात होगी आपकी किस्मत की और कैसा रहने वाला है आज आपका दिन। तो बने रहिए हमारे साथ। तो आज किस्मत कनेक्शन में हमारे साथ जुड़ी हैं tarot card expert Tara Malhotra ji. तो सबसे पहले तारा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
शुक्रिया नंदिनी।
तो दर्शकों को एक बार बताना चाहूंगी, जैसा कि आप सब जानते हैं इस कार्यक्रम में आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। फोन लाइंस खुल चुकी हैं और नंबर लगातार आपकी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। तो अगर आपके जहन में कोई सवाल है अपने फ्यूचर को लेकर तो आप जरूर कर सकते हैं तारा जी से। आगे बढ़ते हुए तारा जी, सबसे पहले जैसा कि हम अपने शो में बात करते हैं एक अच्छे पॉजिटिव थॉट की, तो आज का क्या है सुविचार?
नंदिनी, आज का सुविचार सभी के लिए ये है कि अगर हमें जिंदगी में कुछ बनना है, आगे बढ़ना है, तो हमें भीड़ से आगे निकलना पड़ेगा। भीड़ वहीं चलती है जहां रास्ता आसान होता है, बट जब कठिनाइयां आती हैं तो हमें अकेले ही वो रास्ता तय करना पड़ता है। तो अगर हमें कुछ बनना है तो हमें वो रास्ता भी चुनना है और उस पर चलना भी है।
वाकई बहुत मोटिवेशनल थॉट है ये और जो भी सुन रहे हैं इस थॉट को, उनके दिन की शुरुआत एक बहुत अच्छे ख्याल से हुई। आगे बढ़ते हैं तारा जी और सबसे पहले बात कर लेते हैं एक नंबर वालों की। एक नंबर वालों के लिए क्या सजेशन और क्या कहते हैं टैरो कार्ड्स आज?
एक नंबर वालों के लिए आज का दिन काफी शुभ रहेगा। मनी मैटर्स में लाभ होगा, पैसे का आज काफी लाभ है और साथ ही साथ लाभ तो है, बट एक चीज का ध्यान रखना है कि फिजूल खर्ची या फालतू खर्चे पे नियंत्रण लगाना है और संभाल के पैसे रखने हैं। बहुत ज्यादा सोचे समझे इन्वेस्टमेंट नहीं करनी है। इन्वेस्टमेंट करने का दिन तो है, बट बहुत ज्यादा भी इसमें उलझ के नहीं रह जाना है। मुनाफे का दिन, जिसको पैसे अगर दिए हुए हैं, अटके हुए हैं, तो वो भी आज वापस आएंगे। करियर में ग्रोथ का दिन है, साथ ही साथ रिलेशनशिप में कहीं ना कहीं काफी उथल पुथल है। ऐसा लग रहा है कि जैसे आप कुछ बात कहना चाहते हैं, अपनी मन की बात जाहिर करना चाहते हैं, पर दूसरे लोग आज सुनने के मूड में नहीं है, तो इसलिए थोड़ा सा मनमुटाव या लड़ाई झगड़ा हो सकता है। तो आज थोड़ा सा अपने मन को
जी।
तारा जी से हमारा संपर्क टूट गया है, उनसे दोबारा बात करेंगे हम। बहरहाल आपको बता दें, जैसे कि आप जानते हैं अपने इस कार्यक्रम में टैरो कार्ड्स के जरिए हमारे गेस्ट आपको बताते हैं कि कैसा रहेगा आज आपका दिन। तो 1 से 9 नंबर वालों तक की बात होती है और अपना नंबर जो है आप अपने बर्थडे से निकाल सकते हैं। जैसे कि आपका बर्थडे अगर 1 तारीख को आता है तो आपका जो नंबर है वो 1 हुआ। अगर आपका जन्मदिन 10 को आता है तो भी आपका नंबर 1 हुआ। अगर आपका नंबर 11 को आता है तो 1 + 1 2, तो 2 आपका नंबर हुआ। इस तरीके से आप अपना नंबर निकालें और अपने नंबर को लेकर आप जो भी एडवाइस हमारे टैरो कार्ड एक्सपर्ट कर रहे हैं आप उनको ज़रूर फॉलो करें आगे, तो आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा। हमारे साथ एक बार फिर से तारा मल्होत्रा जी जुड़ चुकी हैं। तारा जी, आप कंटिन्यू कर सकती हैं।
जी, तो 1 नंबर वाले आज हेल्थ को काफी निग्लेक्ट कर रहे हैं, थोड़ा हेल्थ का उन्हें ध्यान देना है। लकी नंबर आज का है 8 और लकी कलर है आज के लिए येलो।
जी चलिए आगे बढ़ते हुए बात कर लेते हैं 2 नंबर की।
जरूर 2 नंबर वालों के लिए आज का दिन शुभ तो रहेगा ही रहेगा, साथ ही साथ आज नई शुरुआत का भी दिन है, आज नेम एंड फेम का भी दिन है। तो अगर आपने जॉब में कुछ काम किया है, कुछ कंप्लीट किए हैं चीजें, तो आज आपके बॉस काफी आपका साथ देंगे, काफी फेवरेबल है आज का दिन। और साथ ही साथ गुड न्यूज भी आपके लिए है, तो अगर नई जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो भी आज आप ही की बात मानी जाएगी और आपके फेवर में रिजल्ट आएगा। और रिलेशनशिप में आज शादी का भी दिन है, मैरिड कपल्स के लिए भी आज कोई ना कोई गुड न्यूज है। आज फैमिली टाइम का के लिए, फैमिली के लिए टाइम जरूर निकालें। और हेल्थ भी आज काफी कंट्रोल में है, तो हेल्थ में भी आज कोई इश्यूज नहीं है। लकी नंबर आज के लिए 2 है और लकी कलर है ग्रीन।
चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं 3 नंबर वालों की। 3 नंबर वालों के लिए तारा जी क्या कहते हैं टैरो कार्ड्स?
जरूर 3 नंबर वालों के लिए आज कार्ड्स ये बताते हैं कि आज ये रेडी है, आज इनके पास रिसोर्सेज भी हैं, मतलब क्षमता भी है और साथ साथ साधन भी हैं। तो दोनों ही चीजें आज इनके पास अवेलेबल हैं अपने काम को करने के लिए, अपने काम को आगे बढ़ाने के लिए। तो आज पूरे कंट्रोल ताकत से ये आगे बढ़ सकते हैं, जो भी काम ये करना चाहते हैं, चाहे बिजनेस नया स्टार्ट करना चाहते हैं, जॉब अप्लाई करना चाहते हैं, अपनी कोई प्रस्ताव रखना चाहते हैं ऑफिस में, तो आज का दिन काफी पॉजिटिव रहेगा। पैसों की तरफ से भी आज काफी मुनाफा है।
और रिश्तों में बैलेंस या संयम की सलाह आज मैं दूंगी, क्योंकि कहीं ना कहीं ऐसी चीजें निकल के आ सकती हैं जो कि रिलेशनशिप में टेंशन्स क्रिएट करें। तो आज काफी नियंत्रण रखना है, रिलेशनशिप में बैलेंस रखना है और जो लोग मैरिज करना चाहते हैं वो आगे जरूर बढ़ सकते हैं। हेल्थ काफी पॉजिटिव है, हेल्थ में रिकवरी है, तो अगर आप किसी बीमारी से या किसी तकलीफ से पीड़ित थे तो आज रिकवरी का कार्ड है। लकी नंबर आज के लिए आपके लिए है 7 और लकी कलर है येलो।
जी, हमारे साथ कॉलर जुड़े हैं सुरेंद्र जी। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है आपका, अपना सवाल रख सकते हैं आप।
मैडम यही पूछना था,
जी जी
कैसा रहेगा राशिफल?
जी। यहाँ पर राशि की बात नहीं होती है सुरेंद्र जी, यहाँ पर बात होती है कैसा रहेगा आज आपका दिन टैरो कार्ड्स के जरिए।
हाँ जी।
तो आपका सवाल आपके आने वाले वक्त को लेकर है, तो मैं जरूर तारा जी से चाहूंगी कि वो टैरो कार्ड्स के जरिए आपको बताएं।
हाँ हाँ जी, हाँ जी।
आने वाले कुछ 1 से 1.5 महीने इनके लिए काफी अच्छे रहने वाले हैं। चेंजेस का टाइम आ रहा है और अगर कुछ इनकी चीजें अटकी हुई हैं या कुछ ऐसे काम अटके हुए हैं जिनमें सक्सेस नहीं मिल पा रही थी, तो पुराने कॉन्टैक्ट्स जो है इनके या पुराने जो इनके लोग हैं उनके साथ अगर ये मिलके काम करते हैं तो काफी सक्सेसफुल टाइम है। और आप देख भी सकते हैं कि आपको लोग भी काफी सपोर्ट कर रहे हैं और आपको काफी सक्सेस भी मिल रही है। तो आने वाला समय काफी शुभ, काम को लेके भी और रिश्तों को लेके भी।
चलिए आगे बढ़ते हैं तारा जी, और अब बात कर लेते हैं 4 नंबर वालों की। 4 नंबर वालों के लिए टैरो कार्ड्स क्या कहते हैं आप?
जरूर 4 नंबर वालों के लिए आने वाला समय जो है वो ये इंडिकेट करा है, फायर का कार्ड है, मतलब आगे बढ़े, करियर प्रोग्रेस का आज दिन है और साथ ही साथ इनको रिव्यू और इवैल्यूएट भी करना है। मतलब बहुत सारी करियर अपॉर्चुनिटीज भी आ सकती हैं, एकदम इतना सारा काम भी आ सकता है कि इनको समझना है कि उसको कैसे संभालना है, कैसे कंट्रोल करना है। तो आज इनको रिव्यू करना है, प्रायोरिटाइज करना है, ये देखना है कि कौन सा काम पहले करना है और किसको थोड़ा सा पीछे छोड़ सकते हैं ताकि जरूरी चीजें या जरूरी काम आज छूट ना जाए, क्योंकि काफी फास्ट रहेगा आज का दिन, काफी तेजी से आज का दिन आगे बढ़ेगा। साथ ही साथ एक रिलेशनशिप में आज कोई ना कोई डिसीजन इनको लेने की जरूरत है और आगे बढ़ने की रिलेशनशिप में भी जरूरत है। कई रिश्ते इनको काफी नेगेटिविटी दे रहे हैं जिसकी वजह से काफी स्ट्रेस बना हुआ है काफी टाइम से, तो वो छोड़ देने हैं इनको और आगे बढ़ना है। हेल्थ में आज इश्यूज दिख रहे हैं, हेल्थ में आज चैलेंजेस भी दिख रहे हैं, तो हेल्थ की तरफ पूरा ध्यान देना है। तो आप नेट इनके लिए ये कह सकते हैं कि आज इनको पूरा दिन अपने काम, रिलेशनशिप और हेल्थ इनमें प्रायोरिटाइज करना है और साथ साथ सभी को बैलेंस करके चलना है। लकी नंबर आज का 3 है और कलर है इनके लिए रेड।
चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं 5 नंबर वालों की।
जरूर 5 नंबर वालों के लिए आज के कार्ड्स हमें ये बताते हैं कि आज का कार्ड इनकी विश मैनिफेस्टेशन का कार्ड है। बहुत ही खूबसूरत कार्ड। जो भी आज ये चाहते हैं, जिस भी दिशा में चाहते हैं, आज यूनिवर्स इनका साथ दे रहा है। प्रॉब्लम्स का खत्म होने का समय आ गया और नई डायरेक्शंस, नई दिशा में चलने का समय है। इन्वेस्टमेंट्स काफी लाभदायक रहेंगी। स्टॉक मार्केट करते हैं तो आज काफी अच्छा रहेगा। आज अगर कहीं पे भी आप पैसे देते हैं तो आपको वो रिटर्न्स भी काफी अच्छी मिलेंगी। तो आज का दिन बहुत ही खूबसूरत है। जॉब चेंज करना चाहते हैं तो भी आज का दिन काफी शुभ है। रिश्तों में अपनी सूझबूझ और समझ से आप सिचुएशंस को हैंडल कर रहे हैं और रिश्तों में भी आप एक बैलेंस लेके आ रहे हैं। बहुत ही अच्छा दिन, प्रॉब्लम से दूर जाने का दिन, यानी खुशियों का समय आज आपके लिए है। और हेल्थ का भी आपने काफी नियंत्रण, काफी कंट्रोल रखा है, काफी पॉजेसिव है आज अपनी हेल्थ को लेके भी। तो बहुत ही अच्छा वेल बैलेंस्ड डे। और आज का दिन के लिए लकी नंबर आपके लिए है 6 और लकी कलर है व्हाइट।
और फिर से हम रुख करेंगे टैरो कार्ड एक्सपर्ट तारा मल्होत्रा जी का। तारा जी, एक बार फिर से स्वागत आपका। और एक सवाल आया है, हमारे साथ कॉलर जुड़े जगदीप, जिन्होंने ये सवाल किया है कि उनकी शादी कब तक होगी और उनका जो बर्थ ऑफ लाइक उनका जो ईयर है वो सिर्फ वो बता पाए हैं 1995। तो आप बता सकते हैं कि उनकी शादी को लेकर क्या आपको टैरो कार्ड्स बता रहे हैं?
<clears throat> देखिए, कार्ड्स तो काफी समय बता रहे हैं, इनकी शादी में काफी समय मुझे लग रहा है आता हुआ। तो उपाय के तौर पे काफी ऑब्स्टिकल्स हैं, काफी मुश्किलें आ रही हैं शादी के पाथ में। तो उपाय के तौर पे 7 मोटी काली मिर्च, 8 पीसेस नमक के, साबुत नमक के एक पोटली में बांध के, लाल कपड़े से बांध के उसको मंगलवार के दिन चौराहे पे छोड़ाएं। और ये प्रोसेस 4 से 7 बार रिपीट करें तो जितनी भी ऑब्स्टिकल्स या परेशानियां आ रही हैं शादी में वो हट जाएंगे और जल्दी ही योग बनेंगे विवाह के।
चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात कर लेते हैं तारा जी 6 नंबर वालों की। 6 नंबर वालों के लिए क्या कहते हैं टैरो कार्ड्स?
जरूर 6 नंबर वालों के लिए आज संयम, बैलेंस का दिन है। अपॉर्चुनिटीज तो आ ही रही हैं, साथ ही साथ बैलेंस बनाना है, कंट्रोल करना है और आज साथ ही जो मुनाफा है वो आज दुगना तिगुना मुनाफा है। तो आज जो भी काम करना चाहते हैं उसका रिजल्ट भी पॉजिटिव आएगा और उसमें मुनाफा भी रहेगा। रिलेशनशिप्स में आज काफी तनाव है, काफी स्ट्रेस बना हुआ है। कुछ रिश्ते जैसे कि बोझ बन गए हैं और उनको लेके आगे बढ़ रहे हैं। तो या तो आप अपने कॉन्फ्लिक्ट्स को, अपनी परेशानियों को सॉल्व कीजिए, या फिर उस काम को, उस रिश्ते को छोड़ देने में ही भलाई है, क्योंकि ऐसे रिश्ते का बोझ ढोने का फायदा नहीं है आज। और साथ ही साथ हेल्थ में भी काफी स्ट्रगल है, हेल्थ पे भी ध्यान देना जरूरी है। कंधों से जुड़ी समस्या आज मुझे कहीं ना कहीं होती हुई दिख रही है, तो अपना थोड़ा आज ध्यान रखें कंधों के लिए। कोई आप आज, क्योंकि आज बुधवार है तो आप हरा चारा या हरी दाल दान में दे सकते हैं, हरा चारा गाय को खिला सकते हैं, ताकि थोड़ा ये जो हेल्थ का इश्यू दिख रहा है इससे आपको रिलीफ मिले। लकी नंबर रहेगा आपके लिए 3 और लकी कलर रहेगा ग्रीन।
जी तारा जी, अब 7 नंबर वालों की बात।
जरूर नंदिनी, 7 नंबर वालों के जो कार्ड्स हैं आज काफी पॉजिटिव हैं। आज काम को लेके सभी के कार्ड्स काफी शुभ आ रहे हैं, काफी पॉजिटिव आ रहे हैं। अच्छा दिन है आज, बुधवार का दिन है। पर साथ ही साथ 7 नंबर वालों को आज कोई ना कोई कॉम्प्लेक्स डिसीजन, किसी किसी मुश्किल निर्णय पे आज पहुंचना पड़ेगा काम से जुड़ा हुआ। तो आज काफी चौकन्ने रहना है, क्योंकि गलती नहीं करनी, चूक नहीं करनी। कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस आपने लेने हैं तो लेने से पहले रिसर्च जरूर करें और उसके बारे में पता जरूर करें, क्योंकि ये जो भी आप आज निर्णय लेंगे ये काफी समय तक आपके साथ रहेगा। और रिश्तों में आज काफी बैलेंस है, रिश्ते काफी अच्छे हैं आज। जो भी आज रिश्तों में हो रहा है उसे एक भगवान का आदेश समझ के आपको मानना है, आगे भी बढ़ना है और पॉजिटिविटी से आगे बढ़ना है। हेल्थ आज काफी बैलेंस्ड है, हेल्थ आप ही का साथ दे रही है। और हेल्थ में आज आप थोड़े से शैतानी भी कर सकते हैं, थोड़ा सा आज अगर आप चाहें तो आप आज रिलैक्स भी कर सकते हैं कि काफी दिनों से आपने अपनी हेल्थ का अच्छे से ध्यान रखा है और आगे आने वाले समय में भी हेल्थ अच्छी ही आपकी दिख रही है। लकी नंबर है 1 और कलर है येलो।
चलिए अब बात कर लेते हैं तारा जी 8 नंबर वालों की।
जरूर 8 नंबर वालों के कार्ड्स आज ये बता रहे हैं हमें कि आज इनको थोड़ा सा इमोशनल बैलेंस रखना है। कहीं ना कहीं ऑफिस में, कहीं ना कहीं काम की जगह पे इमोशनल नहीं हो जाना। काम में हमेशा दिमाग से काम लेना चाहिए, ना कि दिल से, क्योंकि आप इमोशनल अगर हो जाते हैं तो आपका फायदा कोई ना कोई उठा सकता है काम पे, और आपके इमोशंस का फायदा उठा के वो आपका क्रेडिट भी लेके जा सकते हैं। तो आज थोड़ा सा आपको केयरफुल रहना है, सचेत रहना है, नियंत्रण पाना है इमोशंस के ऊपर। ट्रस्ट जिस पे करते हैं सिर्फ उसी से अपनी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन शेयर करें, सभी से हर चीज की बात नहीं करनी है आपने। हेल्थ में आज काफी इश्यूज हैं, आप बिना देखे बिना सोचे समझे आगे बढ़ रहे हैं, तो हेल्थ का ध्यान आज आपने रखना है, नहीं तो कहीं ना कहीं निचले हिस्से, लेग्स या पैरों से जुड़ी कोई समस्या आज उभर के आ सकती है और काफी समय तक वो आपको परेशान करेगी। रिश्तों में भी आज आपको कहीं ना कहीं किसी के साथ आर्ग्यूमेंट हो सकता है, तो बच के रहना है आर्ग्यूमेंट से, क्योंकि आज काफी इमोशनल डे है आज आपके लिए। इमोशन से आज आप काम कर रहे हैं जो आपको नहीं करना है। काफी बैलेंस आपको काफी कंट्रोल करके आज चलना है। लकी नंबर आज आपके लिए रहेगा 8 और लकी कलर है येलो।
चलिए तारा जी, आगे बढ़ते हुए आखिरी नंबर 9 नंबर की हम बात कर लेते हैं। 9 नंबर वालों के लिए क्या सजेशन आज देना चाहेंगे आप?
जरूर 9 नंबर वालों के लिए पहला कार्ड ही जो है काफी पॉजिटिव आया है। कार्ड ये बताता है कि आज ऑफिस में इनको काफी कॉपरेशन मिलेगी। ऑफिस में आज काफी इनका जो है काम को अप्रिशिएट किया जाएगा और पार्टनरशिप्स के लिए आज काफी अच्छा दिन है। तो अगर पार्टनरशिप करना चाहते हैं या पढ़ाई से जुड़ा कोई काम करना चाहते हैं, एजुकेशन से, स्टडी से जुड़ा कोई <clears throat> काम करना चाहते हैं, तो आज का दिन इनके लिए काफी शुभ है, काफी पॉजिटिव है। <clears throat> Relationship में आज का दिन काफी इम्बैलेंस है, डिलेज दिख रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि आप काफी सैक्रिफाइस आज आपको करना पड़ेगा अगर आप रिलेशनशिप में बैलेंस करना चाहते हैं। तो आपको आज दूसरे के व्यू पॉइंट को काफी इंपॉर्टेंस देनी पड़ेगी और अपने व्यू पॉइंट को आज आपको सैक्रिफाइस करना पड़ेगा ताकि आप रिलेशनशिप को संभाल सकें। हेल्थ में आज काफी इश्यूज हैं, बैक, कमर से जुड़े हुई समस्याएं आज दिख रही हैं, सर्जरीज भी हो सकती हैं, तो काफी लंबी परेशानी आ सकती है अगर आज आपने हेल्थ को इग्नोर किया। हेल्थ का बहुत अच्छे से आज आपने ध्यान रखना है। लकी नंबर है 1 और कलर है रेड।
जी बिल्कुल, हमारे साथ कॉलर जुड़े हैं तारा जी, देवीलाल जी जुड़े हैं हमारे साथ। बहुत बहुत स्वागत आपका, अपना सवाल आप रख सकते हैं। चलिए, हमारा संपर्क इनसे टूट गया है। बहरहाल आप बहुत बहुत शुक्रिया तारा मल्होत्रा जी हमारे साथ आज जुड़ने के लिए, और हम उम्मीद करते हैं कि जो भी आपने बातें बताई जाहिर तौर पर।